हलो दोस्तों आज बनाएंगे बहुत ही टेश्टी नास्ते की रेसिपी वीडियो को पूरा देखिएगा रेसिपी जरूर पसंद आएगी और मुझे सपोर्ट करने के लिए प्लीज मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा चलिए बनाते हैं यह मैंने एक कप पोहा लिया है इसको अच्छे से छान करके साफ कर लिया है अब पोहा को डालेंगे एक मिक्सर जार में अब पोहा का पाउडर बना लेते हैं पीछ लेते हैं अब यह पोहा पिस गया है इसका पाउडर बन गया है अब इसको डाल लेंगे एक बड़े बरतन में एक बॉल में डाल लेते हैं अब इसमें और अच्छा टेस्ट लाने के लिए एक चौथाई कब बेशन डाल लेंगे ये दो बारी कटी हरी मिर्ज डाल लेते हैं मिर्ज आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर लीजे जितना तीखा खाते हों थोड़ी सी धन एक पत्ती डाल लेते हैं अब इसमें कुछ मसाले डाल लेंगे एक चौथाई चम्मच काली मिर्ज पाउडर थोड़ी सी लाल मिर्ज पाउडर एक चौथाई चम्मच चाट मसाला एक चौथाई चम्मच नमक या फिर स्वात के नुसर एक चम्मच के आसपास तेल डाल लेंगे अब इसमें डालेंगे एक कप पानी अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं अभी ये गीला दिख रहा है लेकिन जब इसमें पोहा फूल जाएगा तो ये गाढ़ा हो जाएगा अच्छे से मिक्स करेंगे क Torah अभ यह देखी मिक्स करते करते ये गाढा हो गया है अभी और गाढा हो जाएगा क्योंकि पूहा भी और फूलेंगा अभ इसको पास से मिक्स करें ये दिखे काफी गाढा है एकदम डो की फौर में आ गया है अब हाथ में थोड़ा सा तेल लगाके इसको हटा लेते हैं अब इसको हाथ से अच्छे से मिक्स कर लेते हैं यह जैसे आटा लगाते हैं उसी तरह हो जाता है यह देखिए अब यह अच्छे से मिक्स हो गया है अब इसका नास्ता बना लेते हैं अब हाथ में तोड़ा सा तेल लगा लेंगे, एक छोटा सा बाई टुछाते हैं, अब इसको पहले गोल कर लेंगे, फिर इस तरह से लंबा कर देते हैं, आप चाहें तो गोल भी बना सकते हैं, या फिर टिक्की के आकार का बना लीजिए, ये देखें, एकदम फ्रेंच फ्रै जैसे बन गया, अब एक प्लेट में रखते जाएंगे, अब इसी तरह सारे बना के रख लेते हैं, इस सारा नास्ता मैंने बना लिया है, अब चलते हैं गैस की तरफ, अब पायन में मैंने तेल रख दिया है, गरम होने को, आप चाहें तो कडाही में रख दीजिए, अगर इस को आन करके मीडियम फ्लेम में कर लेते हैं, तेल को गरम होने देंगे, अब तेल गरम हो गया है, अब नास्ता को डालेंगे, धीर से हाथ बचा के दालना है, ति दर ले न पाये, अब थोड़ा से पाक जाएं, उसके बाद पलतेंगे, नहीं से प्लूट जाएंगे, क्योंकि गोल है न, आराम से घुन जाते हैं, यह देखें, अब उधर भी पकने देंगे, अब फिर से पलट देते हैं, अब इनको अलटते पलटते, अच्छे से गोल्डन होने तक सेक लेना है, गयस को मीडियम फ्लेम में ही रखेंगे, जिसे आराम से पकें, तो उपर से क् बच्चे बहुत शुच हो जाते हैं, बड़ों को भी पसंद आता है, घन्टी का बटन होता है, उसको जरूर दबाइएगा, इससे मेरे नए-नए वीडियो आपके पास जल्दी से पहुंच आए, अब वीडियो अच्छा लगे तो लाइक भी कर दीजेगा अब ये अच्छे से पक गए हैं ये देखिए अच्छा कलर भी आ गया है अब इनको बाहर कर लेंगे थोड़ा सा टेड़ा कर देंगे जिसे इनका इस्ट्रा तेल निकल जाए इस तरह से अब इसी तरह दूसरा बना लेते ही अब सारे बना कर रख लेते ही ये बहुत ही टेश्टी पोहे का नास्ता बन के तयार है मेरे तरीके से आप भी ट्राई कीजेगा आपको भी बहुत पसंद आएगा इसको आप टोमेटो स्वास, ग्रीन चट्नी या फिर जो भी चट्नी आपको पसंद हो उसके साथ सर्व कीजे सभी के साथ बहुत टेश्टी लगता है इसको मैं टोमाटो स्वास के साथ सर्व कर रहे हूं एक तोड़ के दिखाती हूं यह बाहर से एकदम क्रिस्पी, अंदर से एकदम सॉफ्ट है यह देखिए आवा सुनिए अब एक टेश्ट करके देखते हैं बहुत टेश्टी है, मज़ा आ जाएगा एक बार आप भी ट्राइ कीजेगा और मुझे कमेंट करके बताईएगा कि आपको नास्ता कैसा लगा चलिए मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ